नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों फाइनली आपका बिहार एसएससी के तरफ से थर्ड सीजीएल के लिए जो अप्लाई हुआ था उसका करेक्शन करने का लिंक आपका एक्टिव हो चुका है। तो आइए आपको बताते हैं अच्छा से स्टेप बाय स्टेप कि आप लोग डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड करें और आपका ये जो करेक्शन हो सकता है। आइए आपको अच्छा से बताते हैं और आप लोग यदि पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो आप वो भी देख लें, आपका सभी डाउट अच्छा से क्लियर हो जाएगा। और आपको ये भी बताएँगे कि आपका फ़ोटो और साइन ठीक हो सकता है या नहीं। ओके दोस्तों, आइए आपको जल्दी से लॉगिन करके और उसके बाद आपको बताते हैं कि आपको डॉक्यूमेंट कैसे ये स्कैन करना है और आपको कैसे भरना है। ओके, तो आइए आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले कि आप लोग इस पेज पे आ जाइएगा और इसका आपका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट्स बॉक्स में भी दे देंगे, आप लोग वहाँ से डायरेक्ट यहाँ पे आ सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे देख रहे हैं कि ये बाईस तारीख का अपडेट है और जो ये मतलब लास्ट जो अपलोड करने का है वो आपका उनतीस जुलाई तक रहेगा। ओके, तो आप लोगों को यहाँ पे क्लिक करना है, लिंक पे क्लिक here किए तो आपका ये ओपन हो गया। आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड, आप जब ये अप्लाई किए होंगे तब आपका एसएमएस में भी आया होगा और ये ईमेल पे भी आया होगा। तो आप लोग अच्छा से देख लें कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है और पासवर्ड क्या है। तो आप इसमें ये लॉगिन करेंगे। तो आइए आपको ये लॉगिन करके भी दिखाते हैं और उसके बाद आपको बताएंगे कि आपको कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और आपका फ़ोटो और साइन ठीक हो सकता है या नहीं। तो दोस्तों हमने लॉगिन कर लिया है और लॉगिन करने के बाद आपको इस तरह का पेज खुलेगा और उसमें आपका ये दिखेगा रजिस्ट्रेशन नंबर, नेम, आपका फादर्स नेम और आपका जो डेट ऑफ बर्थ इसमें दिखेगा। और उसके बाद आपको ये दिखेगा यहाँ पे आपका अपलोड करना है डॉक्यूमेंट। ओके, आपका ये जो टोटल जो डॉक्यूमेंट होना चाहिए वो एक ही पीडीएफ में होना चाहिए और वो जो है डेढ़ एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक करना है और बस हो गया। लॉगिन करने के बाद आपको इतना ही काम करना है। तो सबसे पहले लॉगिन इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। सबसे पहला बात क्या ज़रूरी है कि आपको डॉक्यूमेंट कैसे तैयार करना है। ओके, तो आइए आपको जल्दी से बताते हैं कि आपको डॉक्यूमेंट कैसे तैयार करना होगा और आपका फ़ोटो साइन के बारे में नोटिस में क्या लिखा है, आइए आपको दिखाते हैं। दोस्तों तो ये नोटिस में क्या-क्या लिखा हुआ है आपको पिछला वीडियो में अच्छा से बता दिए हैं, समझा दिए। ओके, तो आप लोग यदि पिछला वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो आप लोग अच्छा से देख लें, आपका अधिकतर जो बातें हैं क्लियर हो जाएगा। तो आइए आपको इसमें एक लाइन आपको दिखा देते हैं कि बिहार एसएससी क्या लिखा है कि कौन-कौन सा चीज़ आपका ठीक नहीं हो सकता है। यहाँ पे देखें, ओके, ये अभ्यर्थी का registration number, form number, mobile number and email ID में सुधार संबंधी आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। इसका मतलब अर्थ है कि आपका फ़ोटो और साइन भी ठीक हो सकता है। इसमें फ़ोटो और साइन के बारे में कुछ नहीं बोला है कि ठीक नहीं होगा। इसमें सिर्फ नहीं क्या हो सकता है ठीक, तो आपका registration number, form number, mobile number और ईमेल आईडी सिर्फ आपका ठीक नहीं होगा और उसके अलावा आपका जो सब कुछ ठीक हो सकता है। ओके, तो दोस्तों आइए आपको बताते हैं कि आपको करना क्या है और आपको डॉक्यूमेंट कैसे तैयार करना है। दोस्तों ये जो है ये आपका एक तरह से अप्लीकेशन है त्रुटि सुधार के लिए। तो ये एप्लीकेशन आपका ये पीडीएफ जो है वो वेबसाइट पे आपका मिल जाएगा और इसका जो है लिंक हम कमेंट्स बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। ओके, और आप लोग यदि पीडीएफ चाहते हैं तो आप लोग आए टेलीग्राम चैनल पे आए, वहाँ पे आप लोग सर्च कीजिएगा टारगेट अंडर स्कोर ऑफिसर और आपका टेलीग्राम चैनल का लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट्स बॉक्स में दे देंगे। ओके, तो दोस्तों आइए आपको जल्दी से इसमें बता दे रहे हैं कि ये आपको इसमें फॉर्मेट में लिखना क्या क्या है, भरना क्या है। तो उसमें आपको अपना नाम लिखना है, फादर्स नेम लिखना है, आपको पंजीकरण संख्या लिखना है और अपना एड्रेस आपको लिखना है। उसके बाद आपको अब क्या करना है कि आपको जो भी कॉलम में ओके आपका जैसे सुधार करवाना है, जैसे कि नाम में आपका यदि नाम में कुछ ये स्पेलिंग मिस्टेक हो गया होगा तो आपको यहाँ पे लिखना है पहले जो है नेम। ओके, हाँ, पहला नंबर में यदि आपका नाम है तब। अब आप ये नहीं करिएगा कि इसमें नाम, फादर्स नेम, पहले जो डेट ऑफ बर्थ आपको लिखना है, इसमें ये सब नहीं लिखना है। इस कॉलम में वही चीज़ को लिखना है जो आपको ठीक करवाना है। ओके, तो मान लीजिए कि आपका यदि नाम ठीक करवाना है तो इसमें आप लिखिएगा नेम। उसके बाद आवेदन में क्या लिखा गया है, त्रुटि क्या हो गया है वो आपको लिखना है और ये सही आपका नाम का स्पेलिंग क्या है वो आपको इसमें लिखना है। तो आपको जो भी चीज़ ठीक करवाना है वो आपको इसमें लिखना पड़ेगा। ओके, और अब आइए ये मान लीजिए कि आपका फ़ोटो ठीक करवाना है। ओके, मतलब जैसे आपका फ़ोटो क्या हो गया है, ये मतलब सीधा नहीं है, टेढ़ा अपलोड हो गया है, उसका क्या है बैकग्राउंड क्या है सही नहीं है, वाइट नहीं है, जो भी है आपको यदि आप चाहते हैं कि हम अभी जो ठीक करवा लें तो आप लोग करवा सकते हैं। आपका ये साइन जो है वो सही से नहीं दिख रहा है तो आप यदि चाहते हैं तो वो भी आप सुधार करवा सकते हैं। तो फोटो की स्थिति में क्या करना है, आपको यहाँ पे लिखना है फोटो। ओके, त्रुटि क्या हुआ है आपका, यदि बैकग्राउंड कलर आपका है तो इसमें आप जो है मतलब लिख दीजिएगा बैकग्राउंड कलर। ओके, और आपका सुधार क्या करवाना है तो इसमें लिख दीजिएगा आप सही प्रारूप संलग्न है। समझ गए? हाँ, आप फोटो भी आपको लगाना है और स्कैन जो है करके आपको अपलोड भी करना है। ओके, तो आप लोग अच्छा से समझ गए। आपका यदि फोटो ठीक करवाना होगा तो इसमें लिखना है, कॉलम में क्या लिखना है, फोटो। आपका यदि टेढ़ा हो गया है तो इसमें आप जो है लिखिएगा टेढ़ा अपलोड हो गया है। और इसमें सुधार आपको करवाना क्या है तो इसमें जो लिखिएगा सही प्रारूप संलग्न है। ओके, समझ में आ गया ना? हाँ, आपको ये इस तरह करना है। साइन आपका यदि, तो इसमें आप जो है मतलब लिख दीजिएगा ये साइन लिख दीजिएगा, मतलब हिंदी साइन या फिर इंग्लिश साइन, आपका जो भी गड़बड़ है, मतलब अच्छा से नहीं दिख रहा है तो आप इसमें जो है लिख दीजिएगा अस्पष्ट। ओके, और यहाँ पे जो है लिख दीजिएगा सही प्रारूप संलग्न है, बस। ओके, तो आपको इतना चीज़ करना है और उसके बाद आपका जो ये एप्लीकेशन है उसमें आपको राउंड करना है। राउंड क्या करना है, यहाँ पे जैसा कि लिखा हुआ है और आपको अच्छा से पिछला वीडियो में भी हम समझाए हुए हैं क्या कि आपको जो ठीक करवाना है उसको आपको क्या करना पड़ेगा, घेरना पड़ेगा। जैसा कि यहाँ पे देख रहे हैं कि ऑनलाइन आवेदन के जिस कॉलम में त्रुटि गलती हुई है उस कॉलम को लाल इंक के कलम से घेर देंगे। आपको ऐसे करके राउंड कर देना है। ओके, तो आइए आपको दिखा ही दे रहे हैं, बता ही दे रहे हैं, जो आपका भी टेंशन खत्म हो जाएगा और मेरा भी। ओके, तो आइए आपको एप्लीकेशन ही दिखा दे रहे हैं। तो दोस्तों ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है जो आप लोग अप्लाई किए होंगे और ये पीडीएफ आपके पास होगा। ओके, आपके पास यदि ये पीडीएफ नहीं होगा तब तो कुछ भी नहीं हो सकता है, है ना। तो आइए मतलब जैसे आपको यहाँ पे समझा रहे हैं कि आपका फादर्स नेम में गलती होगा तो आप लोग इस फादर्स नेम को ऐसे करके लाल कर दीजिएगा। समझ में आ गया? मतलब थोड़ा अच्छा से कीजिएगा जो सिर्फ यहीं तक रहे, ऐसे करके। ओके, हाँ, आपका यदि ये जो है डेट ऑफ बर्थ आपका गलत हो गया होगा तो आप लोग इसको ऐसे करके राउंड कर दीजिएगा लाल इंक से। ओके, हाँ, और उसके बाद जो अभी एप्लीकेशन का दिखाए थे फॉर्मेट, आपको उसमें लिख देना है डेट ऑफ बर्थ लिख देना है, जो भी आपका गलत होके लिखा गया वो, और आ, सही क्या है वो आपको फिर उसमें जो है लिख देना है। ओके, तो आपको इतना चीज़ जो है दोस्तों करना है। और इसमें जहाँ पे फ़ोटो का है तो आपको यदि फ़ोटो चेंज करवाना है तो फ़ोटो में आप इस तरह करके लाल घेरा कर देंगे। ये भी बता देते हैं कि आप लोग फ़ोटो में कैसे करेंगे घेरा। दोस्तों यहाँ पे देखिए ये आपका क्या है, फ़ोटो है। आप लोग जो अपलोड किए होंगे आपका भी ऐसा ही होगा। और यहाँ पे आप अपना ऐसे कर दीजिएगा फ़ोटो में। ओके, आपका यदि फ़ोटो चेंज करवाना है तब तो आप इसी तरह करके आपको जो भी त्रुटि है वो आप अच्छा से ठीक करवा सकते हैं। अब रही ये बात अपलोड क्या सब करना है डॉक्यूमेंट और कैसे करना है, तो आइए आपको एक बार फिर से अच्छा से समझा दे रहे हैं, क्योंकि पिछला वीडियो में हम सभी बातों को अच्छा से बताए हैं, समझाएं। आप लोग यदि नहीं देखे होंगे तो आइए फिर से अच्छा से आपको समझा दे रहे हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है। ओके, पहला काम आपको करना है कि एप्लीकेशन फॉर्म आप डाउनलोड कर लें और उसके बाद आप इसमें अपना जो है सभी, आप अपना नाम, फादर्स नेम, रजिस्ट्रेशन नंबर, आप अपना ये इसमें एड्रेस भर लें। उसके बाद आपको जो ठीक करवाना है आप इस कॉलम में भर लें। आपको क्या त्रुटि हुई है आपको इसमें लिखना है और उसमें सही क्या करवाना है आपको इसमें भरना है। ओके, आप ये इतना काम कर लीजिएगा और उसके बाद ये ठीक तब होगा जब आप इसके साथ में सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लगाइएगा तब। ओके, तो दोस्तों आपको ये स्कैन कैसे करना है डॉक्यूमेंट, आप ये अच्छा से भर लीजिएगा और उसके बाद इस पीडीएफ को स्कैन करना है।
और उसके बाद जो इसके साथ आप सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लगाइएगा उसको आपको ये स्कैन करना पड़ेगा। और फिर जो है थर्ड नंबर कंटिन्यू करना है स्कैन, अलग अलग पीडीएफ में नहीं, और एक ही पीडीएफ में आपका जो है सभी डॉक्यूमेंट होना चाहिए। और ये थर्ड नंबर में क्या, आप जो ये एप्लीकेशन आपका जो फॉर्म होगा जब आप ये अप्लाई किए होंगे, अभी आपको जो दिखाएं वो उसमें जो लाल रंग से घेरा करने के बाद सभी डॉक्यूमेंट को स्कैन करके एक ये पीडीएफ बन जाएगा और इस पीडीएफ को आपको अपलोड करना है। लॉगिन करने के बाद आपका ये अपलोड का काम खत्म हो गया। और उसके बाद आपको क्या करना है कि इस पीडीएफ को जो हार्ड कॉपी आपके पास रहेगा, आप सॉफ्ट कॉपी तो अपलोड कर लिए, जो हार्ड कॉपी रहेगा उसको बिहार एसएससी के कार्यालय में एड्रेस पे आपको भेजना होगा स्पीड पोस्ट से। ओके, उसके बाद आपका त्रुटि सही हो जाएगा। ये अपलोड कब तक करना है, 29 जुलाई तक आपका लास्ट डेट है। और कार्यालय में जो स्पीड पोस्ट से भेजने का कब तक है, वो आपका 5 अगस्त तक है। ओके, तो आप लोग अच्छा से जल्दी से सभी काम को कर लें। ओके, जो आपका जो भी मिस्टेक है वो ठीक हो जाए, क्योंकि ये मौका दोबारा नहीं आएगा। और आप यदि अभी ठीक नहीं कर पाते हैं तो आपका यदि सिलेक्शन होता है तो उस टाइम में दिक्कत हो जाएगी। ओके, तो दोस्तों आपको जो भी ठीक करवाना है आप लोग अच्छा से करवा लें और इसके बारे में आप जो पिछला वीडियो भी अच्छा से देख लें, आपको अब सब कुछ जो क्लियर हो गया होगा। तो दोस्तों आपको अच्छा से समझाने का, बताने का प्रयास किए हैं। आपको यदि वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दें और आप यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आपको बिहार एसएससी का एक अच्छा सा तैयारी करवा देंगे, झकास तैयारी करवा देंगे जीके जीएस का। ओके, तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा सा न्यू वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।